प्रिय दर्शकों, राधे राधे। आप सभी लोगों का Sanatan Aastha Gyan चैनल में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। यदि आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कमेंट शेयर भी अवश्य करना। सर्वप्रथम तो आप सभी लोगों को नव वर्ष, हिंदू नव वर्ष 9 अप्रैल से प्रारंभ होगा, विक्रम संवत 2081 और सन 2024 की भी बहुत शुभकामनाएं, हिंदू वर्ष की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, दीर्घायु रहें। जो भी आपने लक्ष्य रखें इस नए वर्ष में, वह उन लक्ष्यों में आपको सफलता प्राप्त हो, आपके कार्य में निरंतर प्रगति होती रहे और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण हो और भगवान की कृपा आपके ऊपर बनी रहे। आपका मन भी भगवान के चरणों में, भगवान की भक्ति में लगा रहे। आइए आज जानते हैं आप लोगों के लिए, तुला राशि वालों के लिए हमने आपके लिए राशिफल तैयार किया है, वार्षिक राशिफल। यदि आपने इस नए वर्ष में अपने कोई लक्ष्य रखे हैं तो उन लक्ष्यों की पूर्ति के लिए इस वीडियो को आप पूरी अवश्य देखना, कुछ ना कुछ मार्गदर्शन आपको यहां से अवश्य मिलेगा। तो आइए प्रारंभ करते हैं। तुला राशि की बात करते हैं। सर्वप्रथम तो जो आपके राशि के स्वामी है शुक्र, सबसे पहले उनकी क्या स्थिति है, अनेकों राशियों में संचरण करेंगे, लेकिन जब वह उच्च के आएंगे, कब? जब आपकी राशि के स्वामी उच्च के होंगे। कब होंगे? 31 मार्च से 25 अप्रैल तक। इस अवधि में आपके स्वास्थ्य में यदि आप किसी बीमारी से बीमार चल रहे थे या अस्वस्थ चल रहे थे आप, तो इस अवधि में आप स्वस्थ होंगे और आपकी मंगलमय यात्राएं होगी जो लाभप्रद होगी। 19 मई से 12 जून तक शुक्र ग्रह स्वराशि में रहेंगे। इस समय अचानक धन लाभ होगा और लाभ के स्रोत अनेक स्रोत बनेंगे। 18 सितंबर से 13 अक्टूबर तक शुक्र ग्रह तुला राशि में ही संचरण करेंगे, जो कि यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इस समय आपका वर्चस्व बढ़ेगा, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और इस समय आपका समाज में आपको मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी और इस समय आप नए नए फैसले लेंगे, धन लाभ होगा। यदि आप कला, संगीत, साहित्य से जुड़े हैं तो इस क्षेत्र में आपकी प्रसिद्धि बढ़ेगी और यदि आप राजनीतिक क्षेत्र से भी जुड़े हैं तो इस समय आपको समाज में मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी, आपकी लोकप्रियता इस समय बहुत ज्यादा बढ़ेगी। अब देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो देवगुरु बृहस्पति आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ है।
आपके सप्तम भाव में बैठे हैं और यहां से जो बृहस्पति की दृष्टियां जा रही हैं वह आय स्थान पे, लग्न में और पराक्रम में। इस समय आपका दाम्पत्य जीवन सुखमय व्यतीत होगा। यदि आप विवाह करना चाहते हैं तो अप्रैल से पहले विवाह के बहुत श्रेष्ठ योग बन रहा है आपका। यदि आपके विवाह में अड़चने आ रही हैं तो आप थोड़ा बहुत प्रयास करें, आपको इसमें सफलता अवश्य मिलेगी। दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा। व्यापार में आपकी उन्नति होगी, उत्तरोत्तर व्यापार में वृद्धि होगी। यदि आप पार्टनरशिप में भी व्यापार कर रहे हैं तो वहां भी आपको सफलता मिलेगी, आपको लाभ मिलेगा। और जो बृहस्पति की दृष्टियां जा रही हैं वह एकादश भाव में क्या आपके आय में वृद्धि होगी, आय के अनेक स्रोत बनेंगे, अचानक धन लाभ होगा, मान सम्मान मिलेगा और सामाजिक कार्यों में आपको विशेष रूप से सम्मानित किया जाएगा। इस समय आप सामाजिक कार्यों में हिस्सा लेंगे और वहां पर आपका खूब मान सम्मान बढ़ेगा। और लग्न में भी दृष्टि जा रही है, पराक्रम में भी आपका वर्चस्व बढ़ेगा। लोग आपसे इस समय सलाह लेंगे, आपका आकर्षण बढ़ेगा। इस समय जो भी आप कार्य करेंगे वह कार्य अवश्य पूर्ण होगा। इस समय आप बहुत ही अच्छा लक्ष्य रख सकते हैं और उस लक्ष्य की पूर्ति के लिए यदि आप प्रयास करेंगे तो उस लक्ष्य में आपको सफलता मिलेगी। कुटुंब का माहौल सुखमय व्यतीत होगा और पराक्रम में वृद्धि होगी आपके। यदि पैतृक संपत्ति में विवाद चल रहा है तो वह विवाद आपका दूर होगा। छोटे भाइयों का आपको प्रेम मिलेगा, सहयोग मिलेगा, मित्रों का सहयोग मिलेगा। यदि आप राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हैं तो वहां पर भी आपको मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी। तो देखा जाए अप्रैल तक आपके लिए बहुत ही अच्छा है। अप्रैल से पहले आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इस समय भूमि भवन का भी योग है। और जब 1 मई को जब देवगुरु बृहस्पति मेष राशि से वृषभ में जाएंगे तो आपके अष्टम के होंगे। देवगुरु बृहस्पति 1 मई को वृषभ राशि में संचरण करेंगे तो आपके अष्टम भाव में जा रहे हैं। देखो, अष्टम भाव में सौम्य ग्रह जो शुभ ग्रह होते हैं वह ज्यादा अच्छा फल नहीं देते, क्योंकि पाप घर में जा रहे हैं तो वहां देवगुरु इस समय आपको ज्यादा शुभ फल नहीं दे पाएंगे। लेकिन इस समय आपने सावधानियां बरतनी है और गुप्त शत्रुओं से भी आप सचेत रहें। जो भी आप इस समय कार्य करें उसको आप गुप्त रखें, उसका ज्यादा प्रचार प्रसार ना करें, क्योंकि आपके कार्य में फिर बाधाएं उत्पन्न होगी। और इस समय आप वाद विवाद से भी बचे रहें। यदि पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई वाद विवाद भी होता है तो हो सके उसको बातचीत करके ही सॉल्व करें। रोगेश अष्टम भाव में शुभ फल नहीं देते हैं। स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रहेगा। वाद विवाद से आप बचे रहें, किसी वाद विवाद के चक्कर में ना पड़ें, वाद विवाद से बचे रहें। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। यदि आप इस समय ऋण लेते हैं, लोन लेते हैं तो बड़े सावधानी बरतें उसमें। इस समय देवगुरु की जो दृष्टियां हैं वह शुभ फल देने वाली होती है। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टियां व्यय स्थान में जा रही हैं, कुटुंब स्थान में जा रहे हैं और सुख स्थान पे जा रहे हैं। देखो, इस समय आप सोच समझकर खर्च करें, इस समय आपका खर्चा ही बढ़ेगा। यदि आप विदेश यात्रा की सोच रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, आपकी यात्रा लाभप्रद रहेगी। विदेश में भी यदि आप कार्यरत हैं तो वहां पर भी आपको धन लाभ होगा और कुटुंब परिवार में आपको मान सम्मान बढ़ेगा और परिवार में कोई मांगलिक कार्य होंगे। इस समय आपका खर्च होगा लेकिन वह शुभ कार्य में ही खर्च होगा। इस समय आपके घर में कोई मांगलिक कार्य हो सकता है। और यदि आप भूमि, भवन, वाहन के लिए भी सोच रहे हैं तो इस समय आपको भूमि का लाभ भी मिल सकता है। आप नए घर का स्वप्न देख रहे हैं तो आपका नया घर बन सकता है। वाहन लेने की सोच रहे हैं तो आप वाहन ले सकते हैं। भूमि खरीदना चाहते हैं तो भूमि ले सकते हैं आप इस दौरान। तो जो आपका खर्च होगा शुभ कार्य में होगा, लेकिन आप इस समय धार्मिक कार्य करते रहें क्योंकि देवगुरु बृहस्पति शुभ स्थान पर ही खर्च कराते हैं। देखा जाए तो मई के बाद भी शुभ है, आपके धन में वृद्धि होगी, हर प्रकार से आपको सफलता देने वाला है और विद्यार्थियों के लिए भी बहुत श्रेष्ठ है। बस परिश्रम करते रहें। न्याय के देव शनिदेव आपके पंचम भाव में बैठे, वहां पर पंचम में शनिदेव शुभ फल नहीं देते हैं। यहाँ पर आपको मानसिक परेशानियां हो सकती हैं, आप सतर्क रहें, जो भी कार्य करें बड़े सावधानी से करें। और विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत ही परिश्रम करना पड़ेगा, आपको अपने लक्ष्य प्राप्ति के लिए मेहनत करनी पड़ेगी और यदि आप मेहनत करोगे तो आपको लाभ अवश्य मिलेगा क्योंकि शनिदेव न्याय प्रिय है। और यदि आप कर्म करते रहेंगे, प्रयास करते रहेंगे तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। शनिदेव की जो दृष्टियां हैं वह सप्तम भाव, आय स्थान और कुटुंब स्थान में जा रही है। इस समय आपका जो दाम्पत्य जीवन है उसमें भी थोड़ा बहुत मतभेद हो सकता है। अपने जीवन साथी का ख्याल रखें, उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखें। और यदि आप पार्टनरशिप में भी व्यापार कर रहे हैं, इस चीज का विशेष ख्याल रखें कि आपस में वाद विवाद ना हो, मतभेद ना हो आपकी। अपने अपने पार्टनरशिप की बातों को भी समझे, सुने और क्रोध से बचें, आलस्य से बचे रहें। और माता पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। कुछ अच्छी खबरें भी मिल सकती आपको। वाद विवाद से आप दूर रहें और गलत संगति से भी आप दूर रहें। इस समय अपने संतान का भी इस समय विशेष ख्याल रखें, वह गलत संगत में न जाएं, इस चीज का विशेष ख्याल रखें। उनके साथ बैठें और उनकी बातों को समझें, उनको अच्छी प्रकार से गाइड करते रहें।
और विद्यार्थियों के लिए इस समय विशेष परिश्रम करना पड़ेगा। उच्च शिक्षा में भी आपको सफलता मिलेगी। परिश्रम अधिक करना पड़ेगा तो आपको लाभ अवश्य मिलेगा। आर्थिक स्थिति आपकी ठीक रहेगी। बस हनुमान जी की शरण में बने रहें, हनुमान चालीसा का पाठ करते रहें। बाकी कुछ उपाय मैं लास्ट में बताऊंगा, उन उपायों को करना आपके लिए यह वर्ष बहुत ही शुभ एवं मंगलप्रद रहेगा। राहु आपके षष्ठम भाव में बैठे तो यहाँ शत्रुहंता योग बना रहा है। रोग ऋण रिपु इनसे आपको मुक्ति मिलेगी, आप स्वस्थ रहेंगे। राहु का उपाय करते रहें तो आपको रोग ऋण रिपु इन तीन चीजों से मुक्ति मिलेगी और अचानक धन लाभ होगा। प्रत्येक कार्य को आप बड़े सोच समझकर और औरों की सलाह लेकर ही बड़े सावधानी से अपने कार्यों को करें तो आपको आपके कार्य अवश्य पूर्ण होंगे, आपको सफलता मिलेगी। तो देखा जाए तो यह नववर्ष आपके लिए मंगलमय रहने वाला है। अब धार्मिक कार्य आप करते रहें, हनुमान जी की उपासना करते रहें। अब उपाय क्या-क्या करने आपने, यदि आप इस वर्ष को और श्रेष्ठ बनाना चाहते हैं, अपने कार्य में और प्रगति चाहते हैं, उन्नति चाहते हैं, तो इन उपायों को अवश्य करें। उपाय क्या करने आपने, शुक्रवार के दिन लक्ष्मी जी की उपासना अवश्य करें। नित्य श्री सूक्त का पाठ करते हैं तो आपके घर में अचानक धन की वृद्धि होगी। यदि आप श्री सूक्त का पाठ करते हैं तो आपकी जो आय है उसमें वृद्धि होगी और अचानक धन वृद्धि होगी। और शुक्र से संबंधित दान भी आप करते रहें, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी शुक्र हैं। और लक्ष्मी जी की पूजा अवश्य करते रहें। हनुमान चालीसा आपने नित्य पढ़नी है और शिव भगवान की पूजा करनी हो सके तो दुर्गा कवच का पाठ आप निरंतर करते रहें, पक्षियों को दाना देते रहें और सूर्य भगवान को नित्य अर्घ्य दें, अपने इष्ट कुलदेव की पूजा करते रहें तो आपके लिए यह समय बहुत ही मंगल एवं श्रेष्ठ रहने वाला है। अब यह मैंने आप लोगों के लिए बताया है, यह आपकी राशि और आपके लग्न से आप देख सकते हैं। और अब यह देखना पड़ेगा कि राहु की स्थिति, शनि की स्थिति और देवगुरु की स्थिति आपके जन्मांग में क्या है, तो आप अपनी जन्म पत्रिका विश्लेषण करा सकते हैं, उससे और उपाय प्राप्त करके इस वर्ष को अपने लिए मंगलमय बना सकते हैं। तो जब तक दूसरी वीडियो आती है तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।